आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Patanjali Swarn Shilajit Capsules के बारे में। आखिर क्या है ये दवा, क्या कुछ इसके लाभ हैं, इसे प्रयोग करने की विधि क्या है और सबसे अंत में मेरा व्यू क्या है इसको लेकर, वो भी मैं आप सभी के साथ साझा करूँगा। आपको ये लेना चाहिए, नहीं लेना चाहिए, सब चीज़ों के बारे में आज के इस वीडियो में हम जानेंगे। तो चलिए बिना देर किए प्रारंभ करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr.Robin Sharma और मैं एक आयुर्वेदिक चिकित्सक हूँ। मेरा क्लिनिक गुड़गांव। स्वर्ण शिलाजीत कैप्सूल पतंजलि आयुर्वेद लिमिटेड द्वारा बनाया गया एक पेटेंट उत्पाद है। सबसे पहले इसके अंदर प्रयुक्त होने वाले घटक द्रव्यों के विषय में बात कर लेते हैं और फिर पतंजलि आयुर्वेद अपने इस उत्पाद के विषय में, इसके लाभ के विषय में क्या कुछ कहता है उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। साथ ही साथ मैं अपनी जो भी कमेंट्री है वो भी करता रहूंगा। तो इस औषधि में प्रयुक्त होने वाले प्रमुख घटक द्रव्य हैं ओचबीज, गोखरू, अश्वगंधा, सफ़ेद मूसली, विदारीकंद, अकरकरा, केसर, जायफल, मेथी, गिलोय, कॉफी, काली मिर्च, सेवाल और इसी के साथ इसके अंदर स्वर्ण भस्म का भी प्रयोग किया गया है जिसकी मात्रा वन एम जी प्रति कैप्सूल है। हालांकि स्वर्ण भस्म की साधारण तौर पर जो मात्रा प्रयोग करवाई जाती है 50 से 75 एम जी प्रतिदिन हो सकती है। दरअसल स्वर्ण भस्म प्रमुख तौर पर हमारी इम्यूनिटी पावर, हमारी एंड्योरेंस पावर को बढ़ाने का कार्य करती है और स्वर्ण भस्म प्रमुख तौर पर अपने साथ प्रयोग किए जाने वाली औषधियों के प्रभाव को भी बढ़ाने का कार्य करती है ताकि ज़्यादा बेहतर तरीके से औषधि का लाभ, शीघ्र लाभ प्राप्त हो पाए। इसके अलावा इसके अंदर रजत भस्म का भी प्रयोग किया गया है जिसकी मात्रा है 10 एम जी प्रति कैप्सूल, जबकि साधारण तौर पर प्रतिदिन रजत भस्म की मात्रा तकरीबन 125 एम जी से लेकर 250 एम जी हो सकती है। दरअसल रजत भस्म प्रमुख तौर पर हमारी मानसिक शक्ति में वृद्धि करने का कार्य करता है। पेट में जिन लोगों को गैस बहुत अधिक बनती हो, ऐसी अवस्था में रजत भस्म का प्रयोग बहुत अधिक लाभदायक रहता है। हमारे नर्वस सिस्टम को यह खास तौर पर ताकत देने का कार्य करता है। आप में से पता नहीं कितने लोगों को याद होगा, झंडू सोना चांदी च्यवनप्राश का जब शाहरुख खान एडवर्टाइजमेंट करते थे तो उसमें शाहरुख खान हमेशा कहता था कि सोना दे सुरक्षित तन, चांदी दे तेज दिमाग। तो दिमाग के लिए चांदी भस्म का प्रयोग ही सबसे बेहतर परिणाम प्रदान करता है। इसके अलावा इसके अंदर 15 एम जी प्रति कैप्सूल की मात्रा में अभ्रक भस्म का भी प्रयोग किया गया है, जो प्रमुख तौर पर शारीरिक बल में वृद्धि करने का कार्य करती है। मैं व्यक्तिगत तौर पर केवल 1000 पुटी अभ्रक भस्म का प्रयोग करता हूं, जिसकी तकरीबन 75 एम जी से लेकर 95 एम जी के करीब की मात्रा प्रतिदिन प्रयोग की जा सकती है। हालांकि इसके अंदर साधारण अभ्रक भस्म का ही प्रयोग किया गया है।
सभी भस्मों में अभ्रक भस्म सर्वश्रेष्ठ बलवर्धक औषधि है। अगर कोई अपने केवल बल में वृद्धि करने के उद्देश्य से किसी भस्म का प्रयोग करना चाहता है तो। इसके अलावा इसके अंदर 15 mg प्रति कैप्सूल की मात्रा में बंग भस्म का भी प्रयोग किया गया है, जो प्रमुख तौर पर हमारे प्रजनन अंगों को बल प्रदान करने का कार्य करती है। इसकी मात्रा भी लगभग 125 mg से 250 mg प्रतिदिन हो सकती है। और हाँ, इसके अंदर शिलाजीत का तो प्रयोग किया ही गया है, जिसकी मात्रा तीन सौ पिचहत्तर mg प्रति कैप्सूल है। चलिए अब लाभ के विषय में थोड़ा सा बात कर लेते हैं। तो स्वर्ण शिलाजीत कैप्सूल के अंदर शुद्ध शिलाजीत, स्वर्ण भस्म और विभिन्न जड़ी बूटियों का प्रयोग किया गया है। यह पूरी तरह से एक आयुर्वेदिक और प्राकृतिक उत्पाद है जो इम्यूनिटी पावर का निर्माण करता है, कार्य क्षमता और जीवनीय शक्ति में वृद्धि करता है, शारीरिक और मानसिक बल बढ़ाता है, सामान्य स्वास्थ्य में सुधार करता है और मानसिक तनाव कम करता है। इसके अलावा इसके अंदर लिखा गया है कि इसके प्रयोग से शारीरिक और मानसिक शक्ति का निर्माण होता है, शारीरिक ऊर्जा बढ़ती है, प्रजनन क्रियाओं में सुधार आता है और मानसिक तनाव भी कम होता है। साथ ही साथ शिलाजीत का प्रयोग होने के चलते यह औषधि थकान और कमजोरी, साथ ही साथ मधुमेह के कारण होने वाली थकान को दूर करने का कार्य करती है और टेस्टोस्टेरोन के स्तर में भी सुधार कर प्रजनन क्षमता को बढ़ाने का कार्य करती है। यह औषधि बल्य है, रसायन है और पौष्टिक, उत्तेजक और वीर्यवर्धक और स्नायु बलवर्धक है। इसकी प्रयोग विधि जहां बताई गई है, दो कैप्सूल दिन में दो बार गर्म दूध अथवा चिकित्सक द्वारा निर्देशित मात्रा में इसका प्रयोग करना चाहिए। तो इस प्रकार ये 10 कैप्सूल जिसकी कीमत है तीन सौ पचास रुपये, वो तकरीबन ढाई दिन के करीब चलेगा एक स्ट्रिप। अब बात कर लेते हैं मेरा क्या व्यू है इस दवा को लेकर। तो आप लोगों ने डाबर शिलाजीत गोल्ड का नाम तो सुना ही होगा, कुछ कुछ वैसा बनाने का इन्होंने प्रयास किया है। कीमत भी लगभग उसी के आसपास इन्होंने रखी है। घटक द्रव्यों को देखकर कहा जा सकता है कि कंपोजिशन काफ़ी अच्छा है, पर मुझे गिलोय और कॉफ़ी का प्रयोग कोई ख़ास समझ में नहीं आया कि किस लिए किया गया है। हो सकता है मधुमेह के रोगियों को ध्यान में रखते हुए गिलोय का प्रयोग किया गया हो और कॉफ़ी का प्रयोग करने के पीछे कारण है कि जो इंस्टेंट किक इसके प्रयोग से मिलती है उसको ध्यान में रखते हुए कॉफ़ी का प्रयोग इसके अंदर किया गया होगा। तो कुल मिलाकर यही कहूँगा कि कंपोजिशन अच्छा है, लगभग लगभग आपको डाबर शिलाजीत गोल्ड जैसे ही रिजल्ट इससे मिलने चाहिए, क्योंकि नया प्रोडक्ट है, प्रयोग करके नहीं देखा है, पर कंपोजिशन देखकर ऐसा ही लग रहा है। जाने से पहले मैं आपको हमारे चैनल के इस महीने के स्पॉन्सर 28 प्लस के बारे में थोड़ा सा बताना चाहूँगा। बढ़ती उम्र के साथ पुरुषों में आने वाली शारीरिक और मानसिक कमजोरी को दूर करने का बहुत ही उत्तम उत्पाद है। इसके ऊपर मैं पहले भी एक विस्तृत वीडियो बना चुका हूं, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ ही साथ इसे खरीदने का लिंक भी आपको बायो और डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आशा करता हूं आपको जानकारी पसंद आई होगी। आज के इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।